यू तो रावण का और दशेहरा मैदान का बहुत ही नजदीक का रिष्टा है क्योंकि हर साल यहां पर रावण जलाया जाता है लेकिन इस बार रावण दशेहरा मैदान में ललकार की वजह से चर्चित है बिहार में जाती कर जंगन्ना कराई जा रही है तो मत्य प्रदेश में और फूरे देश में जाती कर जंगन्ना होनी चाहिए इस बार उसकी चर्चा सिर्फ इस वजह से हो रही है और ना सिर्फ चर्चा बहुजन समाज में हो रही है क्योंकि चंदर शेखर रावन बोजन समाज से आते हैं और दरितों की राजनिती करते हैं बलकि उनकी चर्चा अब कॉंग्रेस में भी हो रही है और कॉंग्रेस के एक बड़े निता दिगविजे सिह ने भी उनके इस कारेकरम की का जो जिक्र है वो अपने शोशल मीडिया हैं किया दिल्चिस्पी है उनका इसे दिल्चिस्पी लेना राजितीक हलकों में किस नए माएने को जन्म देगा और ऐस नए करवट को जन्म देगा बहुँ सारी बाते हैं जो अब उनके इस पोश्ट से जो है वो निकल कर आ रही है क्योंकि इसके पीछे बहुत कुछ छुपा हुआ है बैरा कल जो कुछ भी हुआ मध्यपदेश के भुपाल में जो दशेहरा मैदान है वहाँ पे चंदशेखर रावंड ने ललका रहा है वहाँ की मध्यपदेश की सरकार को ललका रहा है और एक बड़ा जो मांग पत्र है उन्हों उन्हें वहां पर पढ़के सुनाया जिसमें पूरी तरह से CST OBC के बात कही गई है और पहली बार इस तरह से सारविंग तोर पर और एक बड़े संख्या में जहां पर लोग आये हुए थे वहां पर एक बार फिर से OBC के लिए 52 प्रतिशत आरक्षन की मांग करते हुए जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्तेदारी इस नारे को दोराया गया आप में सुनिए क्यूंकि जाते के चंगन्ना होगी तो यह पता लग जाएगा कि किसकी कितनी संख्या है और आजादी के बाद किसको कितना आउसर इस देश में मिला है देश के सुप्रीम कोट में अति पिछड़े पिछड़े गली तादिवासी अलब संक्यक वर्गे कितने जज़ है उच नियाले में इन वर्गों के कितने ज़ज है केद्रिय सचीवाले में राचे सचीवालियों में इन जादियों के कितने सचीव अपर सचीव हैं कितनी इन वर्गों के चांसलर इतने किनके हैं कितना बिजनस इनके पास है कितनी नोकरी इनके पास है कितनी जमीन इनके पास है देश का कितना धन इनके पास है ये सारी बाते किलियर हो जाएंगी अगर देश में जादिकर करना हो जाएं ये मद्धे पर देश है जहां 52% से ज़्यादा अगादी पिछड़े वर्ग की है 52% OBC को 27% डारेक्शन क्यूं जिसकी जितनी संक्या बारी उसकी जितनी संदारी तो 52% OBC को 52% डारेक्शन मिलना चाहिए जब सो में से 52% आईए साइप देश पिछड़े वर्ग के लोगों के मेरे पिछड़े वर्ग के भाईयों के परिवारों से जाएंगे और वो मंदे परदेश की कुर्शे पर बैटके दीयाम एससपी बनके नियाई दिलाने का और अउसर देने का काम करेंगे तमी हमारी तरक्की हो पाएगी अभी 15% का दुज़ना दिया गाए मंदे परदेश में अस्कूल अतिती सिक्सक को अधिबार रंक देकर निमित किया जाना चाहिए किसानों को उनकी फ़सल का उचित दाम नियूंतन समर्थन मूले हमेस्पी की गारंटी दी जानी चाहिए मंदे परदेश में आसा कारे करता हो सहाई का रोजगार सहायक सचीव को निमित किया जाए आरेक्शन को सविधान की नोवी अनुसिची में रखा जाए परदेश सरकार परमोशन में आरेक्शन का कानून S.C.S.T.O.B.C. के लिए बनाए और उसको तथकार लागू करे निजी करन के नाम पर सरकारी परिश्टिष्टाने को बेचने का काम बब बन होना चाहिए यानि के अडानी अम्वानी को सरकारी जो है जो इस्टिउशन है उनको दिया जा रहा है ये खेल समाब थोना चाहिए मदे परदेश की परते गराम पंचायत में बाबा साब अमबेड कर और अन्मे महापुर्सों के नाम पे समुदाइक बावन बनाए जाने चाहिए और उनके अंदर हमारे महापुर्सों की स्टैचू भी लगाई जाने चाहिए सविधान की प्रस्तावना से सैकूलर और सोसलिस्ट से लटाने का जो सडियंद्र किया जा रहा है उसको रोकना चाहिए करोना काल में सुआस्टे कर्मियों ने कारिये किया उनको नीमित किया जाना चाहिए हमारे परिवार की जो पहन बेटियों बच्चों के साथ अन्या हो रहा है उसके खिलाब सक्त आरवाई होनी चाहिए नीजी करन के सारे आरेक्षन को समाब करने का जो खेल चल रहा है ये खतम किया जाना चाहिए पुलिस विभाग में साथाई कावकास लागू किया जाना चाहिए पुलिस विभाग में ग्रेड पे 24 स्वाप किया जाए वर्दी भक्ता कट्ड़ा बता दिया जाए पर्तियोगी परिक्षाए में 30 राशी खतम की जाए पुरानी पेंच्चन लागू की जाए मंदे पर्देश सास के भर्तियों में पात्रता प्रिक्षाए उस्त्रीर में S.C.H.T. O.B.C. को सावंडे वर्द की तुन्ना पे 10 परिजेंट छूट दी जाए मंदे पर्देश के प्रतेख संभाग में 500 सीट बालक बालिकाओं का छात्रवास खोला जाना चाहिए कंजोर वर्दों के लोगों और अस्पेस ली O.B.C. महासबा जैस और भी महारमी के खिलाब जो जूटे मुकल में किये गया है उनको वापिस लिया जाना चाहिए सीएश्टी एक्ट में मरतक परिवार को दीजिने वाली छती बूर्टी की रासी को तीनिस लाग रुपे बढाकर किया जाना चाहिए यहां पर खास बात यह है कि इस कारिक्रम का आरजन किसने किया था इस कारिक्रम का आरजन भीम आरबी ने किया था बहुत बड़ी संख्या में तमाम लोग वहाँ पर आये हुए थे हाँ लेकिन जहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि एक लंबे समय तक बहुजन समाज पार्टी से जुड़े कुछ लोग वे लंबे समय तक जुड़े हुए गायक वो भी वहाँ पर अपनी प्रस्थूती दे रहे थे साथ ही जैज जैसे आदिवासी जो संगठन है वो भी वहाँ पर मौजूद रहे इससे एक बात तो समझ में आ रही है कि जो मद्यपदेश का जो बहुजन युवा है वो अब संगठित हो रहा है बैनर कोई भी हो लेकिन अ गवर्मेंट के लिए एक खत्रे की घंटी तो है ही और यहां से एक बात ये भी समझ में आती है कि भले ही बीजे पी इवीम के वज़े से हैं तमाम तमाम जो दुसरे उनके उप्योग चीजें हैं जिसका उप्योग करते हुए वो चुनाव जीद जाती है चुनाव जीद ज देश के नहीं आते क्योंकि ये वो भीड है जिसे पैसे देकर नहीं वुलाया गया तो हम अरक्षण के समर्तन में और सवीदान बचाओ को पक्ष में हम इंदोर साय वहुजन समाज के सारे लोग हैं और वरतमान हालात ऐसे हैं कि जो वरतमान सरकार जो है आरक्षण को महुजन समाज का फुरा समाज किसी बल को ना लेते हुए सर्व समाज समीदान को बचाने के हित में आज हम इंदोर से आये हैं और सभी जो राजनितिक दल हैं समाजिक संगठन हैं सबको हम साथ में रहके आरक्षण बचाने के हैतू समस्त प्रियास करेंगे और अबी से यहां पे भीड रुकने का नाम नहीं ले रही है यहां पे जहां तक जमूरी मेदान में पार्किंग की विवस्ता रखी गई थी वहां पे भी पेड रखने की जगा नहीं है और पब्लिक आती जा रही है खचा खच भरा हुआ जमूरी मेदान जहां पे असंख वाहनों की लीड है जिसमें बसें फोर विलर यह तो सिर्फ पार्किंग का इस्तल है जहां पे हजारों की मात्रा में गाड़ियां पार्क हुई है दो अरचन की समर्थन लें हजारों की टादाफ लें फीर्ड ये ये चेर्प ग्राॉन दसेरा मेदा बढ़ रही है कि पहले से खचागाच बहर चुका है